नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम जानेंगे खोए हुए जमीन के कागजात को हम आसानी से कैसे निकाल सकते हैं। दस्तावेज कोई भी हो वह हमारे जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, पर कई बार गलती से दस्तावेज गुम हो जाने की वजह से हमें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। खोए हुए सभी दस्तावेज को हम डुप्लीकेट बनवा भी लेते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी के खोए हुए दस्तावेज बनवाना या डुप्लीकेट निकलवाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन बिहार के निवासियों के लिए यह बहुत ही आसान है। आइए हम जानते हैं खोए हुए ज़मीन के कागजात को हम कैसे आसानी से निकाल सकते हैं। बिहार राज्य के सरकारी साइट से ज़मीन के दस्तावेज या केवाला बहुत आसानी से निकाले जा सकते हैं। आप इसे ऑनलाइन भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए बस आपके पास ज़मीन से जुड़ी हुई कुछ जानकारी होनी चाहिए। ज़मीन के कागजात को निकालने के लिए यानी कि स्टेप बाय स्टेप इसको हम समझेंगे कि कैसे इसे हम निकालेंगे। स्टेप वन, सबसे पहले हम बिहार सरकार के सरकारी वेबसाइट bhumijankari dot Bihar dot G O V dot in पर इस वेबसाइट को खोलेंगे। जब यह वेबसाइट खुल जाएगी तो हमें होम पेज पर व्यू रजिस्टर्ड Document का विकल्प दिखाई देगा। इसके बाद हम उस विकल्प का चयन करेंगे। इसके बाद हम स्टेप टू में जाएंगे। इसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको एक फॉर्म दिखाई देगा और फॉर्म के ठीक ऊपर आपको तीन विकल्प दिखाई देगा जिसमें लिखा होगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 2016 टू टिल डेट। उसके बाद आपको जो दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा उसमें वह है पोस्ट कंप्यूटराइजेशन 2006 टू 2015 और उसके बाद तीसरा ऑप्शन जो आपको दिखाई देगा वो प्री कंप्यूटराइजेशन बिफोर 2005। इसमें से आप वह विकल्प चुनें जिस साल में आपकी प्रॉपर्टी रजिस्टर करवाई गई थी। जब आप इस विकल्प का चयन कर लेंगे, इसके बाद आपके नीचे दिए गए फॉर्म में कुछ चीज़ें मांगी जाएगी, कुछ जानकारियां मांगी जाएगी, उसको आप ध्यानपूर्वक भरेंगे। वो जानकारी इस प्रकार है। आपको सबसे पहले लिखा मिलेगा Registration Office. इसमें आपको Registration Office भरना होगा, ये यानी कि आपकी ज़मीन जो है कहाँ रजिस्टर्ड करवाई गई थी। उसके बाद जो दूसरा ऑप्शन होगा आपके सामने वो है Property Location, यानी कि वह प्रॉपर्टी कहाँ पे स्थित है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा Circle, यानी कि प्रॉपर्टी का जो Circle है वो कहाँ पे है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा Mauja, इसमें आपको Mauja का नंबर भरना होगा। उसके बाद आपके सामने आएगा Serial No. तो Serial No में आप, आपको अगर Serial No की जानकारी है तो आप उसे भरेंगे, नहीं तो आप उसे खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपके सामने आएगा Deed No, यानी कि आप जो है Deed No को भी अगर आपके पास जानकारी है तो उसको आप फिल करेंगे, नहीं तो उसको भी आप छोड़ देंगे। उसके बाद आपके सामने आएगा पार्टी नाम। इस Party Name में जिसके नाम से वो प्रॉपर्टी है उसके नाम से वो, वो फिल करना होगा। उसके बाद आपके सामने आएगा फादर नेम या हस्बैंड नेम। अगर वह पुरुष है तो उसके पिता का नाम, अगर वह महिला है तो उस प्रॉपर्टी में उसके पति का नाम आपको सामने भरना होगा।
जब आप सभी डिटेल्स को भर देंगे उसके बाद आपके सामने सर्च बटन आएगा। आप उसके बाद उस सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने सारी डिटेल आ जाएगी। अब इन डिटेल को सेव कर सकते हैं या फिर उसे आप प्रिंट करके निकलवा सकते हैं। इसके बाद आपने जो डिटेल सेव की थी उसमें एक Serial No होगा, वह आपको यहाँ पर भरना होगा। साथ ही पूछी गई अन्य डिटेल को भी यहाँ भरना होगा। जैसे ही आप सारे डिटेल को भरेंगे आपके सामने आपकी ज़मीन की कॉपी आ जाएगी। इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। ऐसे ही और भी वीडियो के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।